Good morning students, I am your Hindi teacher from Smart Indian Model School. Students, today we will study Hindi. Okay, now get ready. I am going to tell you about Grandpa. बच्चों ये देखिए, ये फोटो किसकी है? ये कौन है? ये हैं हमारे दादा जी. दादा जी तो सब के हैं न, सब अपने दादा जी को बहुत प्यार करते हैं न, बच्चों. तो ये जो फोटो है, ये है एक दादा जी की फोटो, जिनने हम बाबा भी कहते हैं. अब आप देखिए छोटे छोटे बच्चे होते हैं न वो दादा जी के साथ में ऐसे ही तो खेलते हैं जैसे आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है तो बच्चो ये जो आज हम पढ़ेंगे न वो एक दादा जी और उनके एक छोटे से बच्चे की कहानी है जो वो आपको चैप्टर में बताएगा ठीक है अब हम लोग आगे देखते हैं अभी हमें एक फोटो दिखाई दे रही है जो है एक कुट्टा एक डॉगी है न आपको दिखाई दे रहा है न तो उस वाली कहानी में एक कुट्टा है एक दादा जी है और एक बच्चा है ठीक अभी मैं आपको और भी कुछ दिखाने वाली हूँ आपको ये सब चीजों को पता होना चाहे कि ये क्या होती है अब आप देखिए यहाँ पर आपको ये क्या दिखाई दे रहा है ये है पत्र लेटर जब हमको कहीं दूर बैठे लोगों को अपना संदेश देना होता है ना तो हम इस सबीके से पत्र में लिख करके अपनी बात को उन तक पहुचाते हैं ठीक है तो ये है रेटर इसे हिंदी में कहते हैं पत्र खत आपने पढ़ा भी है दो अक्षर के शब में खत बचों अब देखिए ये है आपकी हिंदी की बुक जिसका नाम है सुनहैरी धूप ठीक है नाओ ओपन यॉर बुक एंड टुडे वी विल स्टेडी चैप्टर सिक्स नेम इस ब्रूनो मिल गया अब ये ब्रूनो कौन है ये है वो कुत्ता जिसकी फोटो मैंने आपको दिखाई थी अब आपको देखिए कहानी में दिख रहा है ना एक बच्चा है उसके साथ में एक कुत्ता है फिर उस कुत्ते को कोई पकड़ के रे गया फिर कुत्ते ने दर्वाजे पर आवाज दी है ना तो ऐसे ही फिर वो कुत्ता उनके घर वापस आ गया तो ये जो हमारा चैप्टर है ना तो इसमें एक बच्चा है जिसका नाम है संचे वो अपने दादा जी को पत्व लिख करके सारी बात बताता है कि कैसे क्या हुआ उसका एक कुत्ता था वो खो गया था फिर वो वापस आ गया है ना हम लोग अपने दादादारी से अपनी सारी बाते शेयर करते हैं ना तो वैसे ही इसमें भी है